cooking tips, इन छोटे cooking tips की मदद से बनाएँ खाने को स्वादिष्ट। छोटे छोटे cooking tips काफ़ी काम के होते हैं। इनसे रोज़ के खाने को बनाने में न केवल आसानी होती है, बल्कि एक कम वक्त में बनकर तैयार भी हो जाते हैं। कई बार खाना इतनी जल्दबाजी में बनता है कि उसमें स्वाद की कमी रह जाती है, लेकिन अगर आप इन cooking tips को अपनाएंगी तो फटाफट बना खाना भी काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो चलिए जानें क्या है रसोई के वो टिप्स जो आपके खाना बनाने के काम को आसान बना देंगे। टिप नंबर वन, दाल को ऐसे तड़का। रोज़ की अरहर यानी पीली दाल अगर घर वालों को फीकी सी लगती है तो इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए पहले दाल को उबाल लें, फिर पैन में जीरा, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और थोड़े से गरम मसाले के साथ फ्राई करें। फिर इस तड़के में उबली हुई दाल डाल दें। इससे दाल का स्वाद दोगुना हो जाएगा और हर किसी को पसंद आएगा। टिप नंबर टू, नमक हो जाता है ज़्यादा। अगर आपके खाने में नमक ज़्यादा हो जाता है तो ध्यान रहे कि नमक सबसे आखिर में डालना है। सब्जी के पक जाने के बाद या दाल के पक जाने के बाद सबसे आखिर में नमक डालने से नमक ज़्यादा भी नहीं होगा और स्वाद भी बढ़ेगा। टिप नंबर थ्री, खीर को बनाए हेल्दी। खीर को पकाती हैं तो उसमें चीनी डालती हैं, लेकिन अगर आप हेल्दी खीर बनाना चाहती हैं तो मिठास से लिए खीर में गुड़ को टुकड़ों में करके डालें। इससे खीर का स्वाद भी बढ़ेगा और सेहत के लिए भी ये फ़ायदा करेगी। तो अगर आप मीठा खाना पसंद करती हैं तो खीर को गुड़ के साथ बनाकर आराम से परोसिए, ये सेहत के लिए फ़ायदेमंद ही होगी। टिप नंबर फोर, बेसन हो गया हो ख़त्म। घर में बेसन ख़त्म हो गया है और पकौड़े बनाने हैं तो बाज़ार भागने की ज़रूरत नहीं है। घर में रखी चने की दाल को ग्राइंडर में पीसकर फटाफट बेसन तैयार किया जा सकता है। और अगर समय है तो चने की दाल को आधे घंटे के लिए भिगोकर रख दें, फिर इसको पीसकर पकौड़े बनाएँ, काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होंगे। इन छोटे cooking tips की मदद से आपकी रसोई भी स्वादिष्ट बनकर तैयार होगी। टिप नंबर फाइव, इस तरह से काट कर रखेंगे सब्जियाँ तो हफ्ते भर नहीं होगी ख़राब। जाने सिंपल हैक्स सब्जियों को स्टोर करने का। टिप नंबर वन, साफ सफाई का ध्यान रखें। सबसे पहले सब्जियों को काटने से पहले अच्छी तरह धो लें। धोने के बाद उन्हें सूखने के लिए एक तौलिए पर रखें। काटने के लिए इस्तेमाल होने वाले चाकू और कटिंग बोर्ड भी साफ होने चाहिए। टिप नंबर दो, सही तरीके से सब्जियों को काटने का तरीका भी महत्वपूर्ण है। अगर आप उन्हें बहुत छोटे टुकड़ों में काटते हैं तो वे जल्दी ख़राब हो जाएगी, इसलिए उन्हें मध्यम आकार के टुकड़ों में ही काटें। इसे सब्जियाँ जल्दी ख़राब नहीं होगी। Tip number three, air tight container का इस्तेमाल करें। कटी हुई सब्जियों को एयर टाइट कंटेनर में ही रखें। यह सुरक्षित रहेगा कि हवा उन तक न पहुँचे और वे जल्दी ख़राब ना हों। टिप नंबर फोर, अलग-अलग कंटेनर में रखें। अगर आप अलग-अलग तरह की सब्जियाँ काट रहे हैं तो उन्हें अलग-अलग कंटेनर में रखें। ऐसा करने से सब्जियों के स्वाद और खुशबू एक दूसरे में मिलने से बचेंगे और सब्जियाँ भी टेस्टी होंगी। टिप नंबर फाइव, फ्रिज में सही जगह पर रखें। कटी हुई सब्जियों को फ्रिज के सबसे ठंडे हिस्से में रखें। यह हिस्सा आमतौर पर फ्रिज के नीचे होता है।
इन छोटी छोटी चीज़ों का रखेंगे ध्यान तो आपके सारे काम हो जाएंगे आसान। कुछ खास टिप्स जैसे प्याज और लहसुन को काटने के बाद उन्हें एक एयर टाइट कंटेनर में रखें और फ्रिज में रखें। टमाटर को काटने के बाद उन्हें एयर टाइट कंटेनर में रखें और फ्रिज में रखें। पालक पालक और अन्य पत्तेदार सब्जियों को काटने के बाद उन्हें एक साफ तौलिए में लपेटकर फ्रिज में रखें। आलू आलू और शकरकंद को काटने के बाद उन्हें पानी में भिगोकर फ्रिज में रखें। टिप नंबर सेवन, अतिरिक्त टिप्स। कटी हुई सब्जियों को फ्रिज में रखने से पहले आप उन्हें थोड़ा सा नींबू का रस या सिरका मिला सकते हैं, यह उन्हें ताज़ा रखने में मदद करेंगे। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगला टिप, कटी हुई सब्जियों को फ्रिज में रखने से पहले आप उन्हें थोड़ा सा नमक छिड़क सकते हैं, यह उन्हें जल्दी ख़राब होने से बचाएगा। इन टिप्स का पालन करके आप कटी हुई सब्जियों को हफ्ते भर तक ताज़ा रख सकते हैं। इससे आपकी किचन में कम वेस्टेज होगा और आपके पैसे भी बचा पाएंगे। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।